गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं जस्टिस लोढ़ा रिफॉर्म्स चैनल से Rakesh Handa बोल रहा हूँ। और आज का इशू भी Punjab Cricket Association पे ही है, क्योंकि Punjab Cricket Association में जैसे जैसे ये काम चल रहा है और हो रहा है, अभी और बढ़िया तरीके से हो रहा है, तो मैं चाहता हूं कि सारे लोगों को पंजाब में भी अवेयर करूं और पूरे हिंदुस्तान के स्टेट्स में भी क्रिकेटर्स को भी अवेयर करूं कि कैसे काम कर रहे हैं। जो कि ये बोने लोग मिस्टर 48%, मिस्टर 48% को जो सेक्रेटरी बनाए हुए उन्होंने, जिसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जिसके क्रिकेटिंग रिकॉर्ड्स और जो कि एलिवेट होने गए थे हाई कोर्ट में, उसके रिकॉर्ड्स, पीएमओ पोर्टल के रिकॉर्ड्स सारे मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। अब उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जब Punjab Cricket Association में आए तो उन्होंने विदाउट एपेक्स काउंसिल की अप्रूवल के ऑम्बुड्समैन लगाया हुआ है, जबकि सारी चीजों पे सिग्नेचर जो है वो हमारे सीईओ करते हैं। उसके लिए अपॉइंटमेंट में इन्होंने खुद लगवाया था कि इनको अपने आप को बचाने के लिए, बोने लोगों ने बचाने के लिए इसको लेके आए, फिर लर्नर लॉयर को बोने लोग ले आए, तो जो लर्नर लॉयर मिस्टर 48% है वो ऑम्बुड्समैन अपनी मर्जी के ले आए कि हम, हमें तो ये चाहिए, हमें तो यही बंदा चाहिए क्योंकि हमें ये बचा सकता है, इनका अपने घर का ऑम्बुड्समैन है। अब एक इश्यू चल रहा है कोर्ट में, तो इन्होंने वहां रिप्लाई फाइल किया है, रिप्लाई भी बहुत बढ़िया दिया है। हम इनसे पूछ रहे हैं, कंप्लेनेंट मैं हूं, मेरी कंप्लेंट है, मैं पीसीए से पूछ रहा हूं कि पीसीए की जो बॉडी है उसमें जो रोपड़ क्रिकेट एसोसिएशन का कॉन्स्टिट्यूशन है उसको एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ना तो ये वहां के लाइफ मेंबर है ना वहां के ऑफिस बेरर है, उस बेसिस पे इनकी नॉमिनेशन कैसे फाइल हुई? मैं तो ये बात पूछ रहा हूं और ये कह रहे नहीं जी नहीं, इन्होंने कोर्ट में रिप्लाई फाइल किया है ऑम्बुड्समैन से रिप्लाई लेके। ऑम्बुड्समैन कैसे रिप्लाई दे सकता है? उसने तो मेरे को बुलाया ही नहीं आज तक, कंप्लेनेंट तो मैं हूं, आपने ऑम्बुड्समैन से कैसे रिप्लाई ले लिया? मेरी कंप्लेंट पे मेरे को विदाउट सम्मन किए हुए, मेरे को बिना बुलाए हुए आपने रिप्लाई कैसे ले लिया? This is against the constitution. BCCI का ऑम्बुड्समैन है, जो कंप्लेंट करता है उसको बुलाता है, वो उससे क्रॉस एग्जामिनेशन होता है, उसके बाद रिप्लाई होता है। आपने अपने घर का सिस्टम बना रखा है, पहले बोने लोगों ने 40 साल बना रखा था, अब आपने 23 लोगों को रणजी ट्रॉफी खिला दिया। इसलिए मेरे को कुछ कहना नहीं पड़ रहा, पूरे पंजाब में, पूरे हिंदुस्तान में पता चल रहा है कि सेक्रेटरी ने सिलेक्शन करके 23 लोगों को क्यों खिलाया।
आप बड़े बड़े नाम मत गिना करो। आप रिकॉर्ड पे हो, आप रिकॉर्ड पे रिप्लाई दो। हम आपसे रिकॉर्ड में पूछ रहे हैं कि आप पीसीए की में नॉमिनेट कैसे हुए? तो आपने बरनाला कोर्ट में कह दिया, ये अम्बुड्समैन ने मेरे को ये लिख के दे दिया। अम्बुड्समैन के पास गए कैसे आप? आप तो जा ही नहीं सकते उसके पास। मेरी कंप्लेंट है, मैं पीसीए से एपेक्स बॉडी का काम है। एपेक्स बॉडी उसकी मीटिंग में कहती कि Rakesh Handa की कंप्लेंट को अम्बुड्समैन डिसाइड करेगा। आपने तो घर का सिस्टम बना रखा है सारा। आपने आप ही रिप्लाई ले लिया, अपने चमचे से, प्यादे से उसको मेल डलवा के रिप्लाई ले लिया, तो बाकी तो बॉडी है ही नहीं है कोई। इसलिए आप सुधर जाओ, आप बिल्कुल सामने आके बात करो। आप बिल्कुल सामने सामने बात चल रही है, मैं ओपनली आपसे पूछ रहा हूं, आपको ओपनली रिप्लाई देना पड़ेगा। तीसरी बात, आपने घर की ग्राउंड समझ रखी है, अपने बेटे को खिलाने ले जाते हो वहां रोज के। साढ़े तीन सौ करोड़ का स्टेडियम है, उसमें आप अपने बच्चे को प्रैक्टिस करा रहे हो जो हरियाणा से खेलता है। मैं सीईओ से ये क्वेश्चन करता हूं और नहीं तो कंप्लेंट नहीं करूंगा, अब मैं कोर्ट में ले जाऊंगा सीईओ को भी कि उसके चार्जेस कौन दे रहा है, उस ग्राउंड के चार्जेस कौन दे रहा है। जब रणजी ट्रॉफी क्रिकेटर आते हैं तो उनको गेट से बाहर रखा जाता है, और जो हरियाणा से खेल रहा है उसको आप प्रैक्टिस करने की परमिशन दे रहे हो। ये कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है? ये पंजाब के क्रिकेटर अंदर नहीं घुस सकते, तो जो मिस्टर 48% का लड़का है उसको आप कहते हो जा भी ग्राउंड में प्रैक्टिस कर। सीईओ का काम क्या है? यही इसी काम के लिए सीईओ को सैलरी मिलती है। सीईओ साहब, ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे को हजार लोगों ने पूछा है कि ये क्या हो रहा है, क्या धांधली हो रही है। मतलब इसके मैं भी आपको बता रहा हूं बड़े आराम से, इसके रिपरकशन बहुत खराब होने वाले हैं। पंजाब के क्रिकेटर, पंजाब के सारे पेरेंट्स, पंजाब में बहुत सारे लोग इकट्ठे हो चुके हैं, बहुत सारे लोग इकट्ठे हो चुके हैं ये धांधलियों के अगेंस्ट। ये पटाखा फटेगा, बम फटेगा, बम, फिर आप समझोगे कि क्या हुआ। इसलिए मिस्टर 48% जी, आप रिजाइन करो और छोड़ के चले जाओ। आपके लिए बेटरमेंट यही है। आप जितना गंद एपेक्स काउंसिल में है सारे लोग छोड़ जाओ, उसमें छोड़ के अपने अपने घरों में जाके बैठो और सही बंदों को क्रिकेट चलाने दो। आपने जो 35 साल से गंद डाल के रखा ना सबने, वो नहीं चलेगा। लुधियाना के रिजल्ट आ चुके हैं, उसकी वीडियो मैं अलग डालूंगा। Thank you very much.